Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बैगन की एक और नई recipe जो कि है बैगन मसाला। आज हमने बैगन मसाला को बहुत ही इजी तरीके से बनाया है। आप इसे इस तरीके से बनाएंगे तो ये आपको बहुत पसंद आएगी। आप अपने किचन में जो भी रेगुलर में मसाले यूज़ करते हैं उसी से हमने इसे बनाया है। ज़्यादा मेहनत की इसमें ज़रूरत नहीं है। कुछ टिप्स और ट्रिक्स हैं, उसके लिए आपको recipe को पूरा देखना है। साथ ही यदि आपको मेरी आज की recipe पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं बैगन मसाला। यहाँ मैंने छोटे वाले बैगन लिए हैं, आपको इसमें साइज़ में छोटे ही बैगन लेने हैं और इसकी जो डंडी रहती है इसको नहीं निकालना है। इसमें हम ये बीच में और ये इस तरीके से ये दो बार कट लगाएंगे। इसको चार पीस में करना है, लेकिन पूरी तरह से इसको अलग नहीं करना है। देख लेना ये अंदर से सही होने चाहिए। जो छोटे वाले बैगन होते हैं उसमें बीज नहीं दिखता है, बहुत माइनर होता है। बड़े वाले में होता है, तो इसके लिए छोटे बैगन ही हमें चाहिए। बाकी सभी हम इसी तरीके से कर लेंगे। यहाँ हमने कढ़ाई में लिया है सरसों का तेल। जब कोई भी भरवा चीज़ बनाते हैं तो उसमें सरसों का तेल का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप चाहें तो रिफाइंड ले सकते हैं या हम इसे गर्म कर लेंगे, इसमें धुआं निकालना चाहिए। फिर हम गैस को थोड़ा सा बंद कर देंगे, क्योंकि अगर हम डायरेक्ट डाल देंगे तो बैगन जल्दी जल भी सकते हैं। तो हमने यहाँ फ्लेम को बंद कर दिया था। ये सभी हम बैगन जब डाल देंगे फ्लेम को फिर से ऑन कर लेंगे। बैगन को आपको मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाना है। अब बैगन जल्दी पक जाए तो उसको आपको इसे ढकना है और बीच बीच में चलाना है। देखिए बैगन आलू की अपेक्षा जल्दी हो जाता है। इतनी देर में अगर आप इस जगह आलू फ्राई करेंगे तो उसमें टाइम लगेगा, लेकिन बैगन उससे भी जल्दी हो जाता है। तो इसे बीच बीच में चेक करते रहिएगा। ये ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच मिनट में हो जाता है। अब हम इसे चेक कर लेंगे और इसको फिर से पलट देंगे। तो ये आप देखेंगे नीचे साइड में अब ये ऊपर से सॉफ्ट हुआ है, लेकिन ज़्यादा नहीं हुआ है। थोड़ा सा और करना है तो सभी को पलट देंगे और इसको उसी मीडियम टू लो फ्लेम पर होने देंगे। यहाँ आपको बैगन को 80% ही कुक करना है। अगर आप इसको आधा करेंगे यानी 50% ही कुक करेंगे, आप सोचेंगे अगर वो ग्रेवी में हो जाएगा तो वो नहीं होता है, क्योंकि ग्रेवी टमाटर की होती है। जब टमाटर डल जाते हैं बैगन के साथ में तो वो इतनी जल्दी गलते नहीं हैं कढ़ाई में। तो यहाँ हम इसे फिर से ढक देंगे और अब आप देख सकते हैं बैगन हो गए हैं। अब हम इसे एक एक करके निकाल लेंगे, या जो भी आपको लगता है ये बैगन तैयार हो गए हैं उन्हें हम निकालते जाएंगे। तो ये मैं एक एक करके इसमें से बैगन निकाल लेती हूँ। ये सॉफ्ट हो गया है, ओवर नहीं हुआ है, एकदम से परफेक्टली हुआ है। तो यहाँ ये मैंने बैगन निकाल लिए हैं। अब सेम ऑयल में हम डालेंगे आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, दो से तीन पिंच हींग। हींग का फ्लेवर अच्छा आता है। और ये हम डालेंगे हरी मिर्च दो और थोड़ा सा अदरक जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया था, हरी मिर्च को लंबाई में काट लिया था। हल्का सा इसको भूनेंगे और एक तेज़पात का पत्ता जिसे मैंने बीच में से तोड़ के डाल दिया है। इसे लो फ्लेम पर हल्का सा भून लेना। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे टमाटर। यहाँ मैंने तीन टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, जिसे इस तरीके से मैंने बारीक काट लिया है।
और इसे इसी में मिलाते हुए इसे हम भूनेंगे। ये जल्दी हो जाए उसके लिए हमें क्या करना है, इसमें डाल देंगे हम नमक। नमक आप सब्ज़ी के हिसाब से डाल दीजिए जितना आपकी लास्ट में तैयार होगी, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हो। और इसे मिक्स करके हम ढक देंगे ताकि जल्दी से हो जाए। और हम फ्लेम को रखेंगे मीडियम टू लो और इसको होने देते हैं। या एक मसाला तैयार करते हैं, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच सौंफ। सौंफ जो भरवा वाली सब्जियां होती हैं उसमें बहुत अच्छी लगती है। आप करेले बनाएं या तोरे बनाएं, जिसमें भी अच्छी लगती है। और साथ ही यहाँ हमने लिया है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर अच्छा आता है, तीखा नहीं होता। आधा चम्मच आमचूर पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम भुना हुआ जीरा पाउडर और एक चम्मच हमने लिया है कसूरी मेथी। इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे, भूनने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ इसे एक से डेढ़ मिनट में भूनकर तैयार हो जाती है। यहाँ ये हो गई है और इसे हल्का सा क्रश कर लेंगे और इसमें हम डाल देंगे। तो यह तैयार हो गया है हमारा मसाला। ये सभी मसाले आप रेगुलर किचन में भी यूज़ करते हैं तो आपको इजीली अवेलेबल हो जाएंगे। या हम टमाटर चेक कर लेते हैं। देखिए टमाटर हमारे गल गए हैं, लेकिन ढकने से पानी काफ़ी छोड़ देते हैं। अब हम फ्लेम को कर देंगे मीडियम, थोड़ा सा इसको ड्राई होने देंगे और ऑयल इससे अलग होने देते हैं। तो यहाँ आप देखेंगे इसमें ऑयल किनारे पर आ गया है। ये जो हमने सभी मसाले तैयार किए थे ये डाल देंगे। अब मसाले डालते ही देखेंगे इसका कलर कितने अच्छे से चेंज होने लगा है। अब इसे एक मिनट तक लगातार चलाते हुए भूनना है ताकि मसालों का कच्चापन ना रहे। फिर हम इसमें पानी डालेंगे क्योंकि ये काफ़ी ड्राई हो जाएगा। तो इसे इसी तरीके से हमने भून लिया है। आप देखेंगे कितना अच्छे से इसका कलर आया है। अभी हम इसमें डालेंगे एक कप पानी और पानी डालने के बाद में आप इसमें एक उबाल आने देना। अगर आपको लगता है ये ज़्यादा थिक है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हो। और इसमें उबाल आ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे हमने जो बैगन को फ्राई करके रखा है। इस ग्रेवी में बैगन बहुत ज़्यादा पकता नहीं है, बस इसको इसमें अच्छे से हमें पकाना है। इसमें ये आप सोचेंगे अगर ये गल जाएगा, गर्म होंगी ग्रेवी, तो ऐसा नहीं होता, क्योंकि ये पहले से सॉफ्ट हो गया है। इसने जितना भी मॉइस्चर एब्जॉर्ब करना था वो हो गया है। और यहाँ हम इसे लो फ्लेम पर आठ से दस मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे ताकि मसालों का फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए। यहाँ ये देखिए तैयार हो गया हमारा बैगन मसाला। फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे चेक कर लेते हैं। अब इसे और ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा वैसे वैसे इसकी ग्रेवी और भी थिक हो जाएगी। तो आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। तो यहाँ तैयार हो गया है हमारा बैगन मसाला। तो आप इस recipe को अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसे रोटी के साथ में खा सकते हैं, पूरी के साथ में खा सकते हैं, चावल के साथ में भी खा सकते हैं। तो चलिए इसे फटाफट से हम सर्व कर लेते हैं। तो यदि आपको मेरी आज की recipe पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you.